हमारे यूनिवर्स के अंदर बहुत से स्टार हैं और नए नए स्टार बॉर्न होते रहते हैं, सुपरनोवा होता रहता है। तो उनको और भी अच्छे से स्टडी करने के लिए अब NASA ने तय किया है कि वो stratospheric balloon का सहारा लेगा, जो कि हाई एल्टीट्यूड बलून के नाम से भी जाना जाता है। ये बहुत बड़ा बलून होगा जो कि 1,30,000 फीट की ऊंचाई पर होवर करेगा। मतलब ये किसी फुटबॉल स्टेडियम के साइज का बलून होगा जिसके साथ में एक टेलीस्कोप अटैच होगी और इसी के साथ साथ कुछ ऐसे डिवाइस अटैच होंगे जो कि उनको मदद करेगी स्टार फॉर्मेशन को समझने में, सुपरनोवा को समझने में, और उनकी 3D detailed image बनाई जाएगी जो भी उनके गैसेस अराउंड हैं और इसी के साथ साथ इस स्टार फॉर्मेशन की, सुपरनोवा की, तो ये सारी चीज़ें की जाएंगी। और ये अभी नहीं होंगी, ये बल्कि 2023 के आसपास में होंगी, जो कि एंटार्क्टिका में की जाएंगी। I am sure आपको एक स्टोरी तो ज़रूर याद होगी जो कि एक लड़के की थी जो कि कर्नाटक का रहने वाला था, जिसका नाम आजकल drone pratap से काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रहा है, जिसको बताया जा रहा था कि इसने कई सारे ड्रोन तैयार किए हैं ई वेस्ट से, जो कि टोटल करीबन 600 ड्रोन होते हैं जो कि इसने तैयार किए। और इसी के साथ साथ इसको कई सारे अवार्ड मिले, कई सारे सर्टिफिकेट मिले और ये काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था उस वक्त में। लेकिन अभी रिसेंटली इसका एक इंटरव्यू हुआ था BTV news के अंदर, जहां पर यह मालूम चला कि जो भी इसने क्लेम किए उस इंटरव्यू के दौरान बताया कि एक 2018 की फ़ोटो दिखाई थी जहां पर जर्मनी के अंदर सीबिट्स हुआ था, वहां पर इसने एक फ़ोटो खींची थी, जिस ड्रोन के साथ में फ़ोटो खींची गई थी वो इसने अपना बताया इंटरव्यू के दौरान। और वहां पर इसको एल्बर्ट आइंस्टाइन इनोवेशन अवार्ड मिला था जो कि गोल्ड मेडल था, और पता लगा कि ऐसा कोई अवार्ड वहां पे था ही नहीं। और वहां पर अगर अवार्ड मिलता भी किसी को तो वो किसी इंडिविजुअल को नहीं मिलता, पूरी की पूरी कंपनी को मिलता है। और इसी के साथ साथ जो इमेज कैप्चर की गई थी वहां पर, जिसको इसने अपना ड्रोन बताया था, वो दरअसल बिल्स आई कंपनी का ड्रोन था। और इसी के साथ साथ 2017 में टोक्यो के अंदर इंटरनेशनल रोबोटिक एग्जीबिशन हुआ था, जहां पर इसने कहा था कि मुझे गोल्ड मेडल मिला था इसी इंटरव्यू के दौरान, जहां पर पता लगा कि वहां पर भी कोई गोल्ड मेडल नहीं दिया गया था। और इस इंटरव्यू के दौरान एक लड़का था, इंजीनियर शायद दर्शन नाम का था, उसने कई सारे सवाल किए drone pratap से, जो कि वो 22 साल का लड़का था जिसने करीबन 600 ई वेस्ट से ड्रोन तैयार किए, जो कि क्लेम है उसके। तो वहाँ पर वो कुछ बेसिक सवालों के भी जवाब नहीं दे पाया था। तो यहाँ पर अब इसकी पूरी क्रेडिबिलिटी पर शक किया जाने लगा है कि जो पहले बातें बताई गई थी क्या वो सही थी या नहीं थी। और इसी के साथ साथ जो न्यूज़ सामने आ रही थी कि ये DRDO के साथ में जॉब करेगा, तो वो भी क्लेम फॉल्स ही निकला। तो यहाँ पर अब वो पूरा इंटरव्यू अलग लैंग्वेज में था, कन्नड़ा लैंग्वेज में था I think, तो मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया हुआ क्या, लेकिन जिसको भी समझ में आया हो वो इंटरव्यू देख के बताना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दोस्तों टेक्नोलॉजी और पावर के मामले में हर एक देश चाहता है कि वो एक दूसरे से आगे निकल जाए, और इसी चक्कर में कई सारे वेपन के टेस्ट किए जाते हैं। यहाँ पर यूएस ने इल्ज़ाम लगाए हैं रशिया के ऊपर कि इन्होंने एंटी सैटेलाइट वेपन का टेस्ट किया है जिसका प्रोजेक्टाइल इनके गवर्नमेंट के सैटेलाइट के काफ़ी करीब से निकला है, तो इसके लिए उन्होंने अक्यूज ठहराया है रशिया को, और इसी के साथ साथ यूके ने भी इस बात पे उनका साथ दिया है कि इन्होंने 15 जुलाई को ये टेस्ट किया था, जहां पर बताया जा रहा है हो सकता है ये रशिया का नॉन डिस्ट्रक्टिव न्यू टेक्नोलॉजी का टेस्ट हो, लेकिन इस तरीके के टेस्ट किसी भी देश के सैटेलाइट को नुकसान पहुंचा सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने पर स्पेस में डिब्रीज फैलती है और इसी के साथ साथ ये तो बहुत पास से निकला था यूएस गवर्नमेंट की सैटेलाइट से। तो इस तरीके की चीज़ें कही जा रही हैं कि रशिया को थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबली काम करना होगा यहाँ पे, वरना गड़बड़ हो सकती है, किसी भी देश की सैटेलाइट जा सकती है, क्योंकि डिब्री जब फैलती है तो वो किसी भी सैटेलाइट को नुकसान पहुँचा सकती है और ऐसा होने पर शायद कोई देश उस सैटेलाइट पर टिका हो कि उसका इंटरनेट चल रहा है उससे, या फिर उसकी मिलिट्री को सहारा मिल रहा है उससे, या फिर वेदर रिपोर्ट वगैरह मिल रही है उससे। तो ये सारी दिक्कतें आ सकती हैं सामने अगर इस तरीके के टेस्ट होते रहे स्पेस में। TikTok के इंडिया से जाने का दुख हम में से किसी को भी नहीं हुआ है, लेकिन उनको ज़रूर हुआ है जो TikTok यूज़ करते थे या TikTok देखते थे अपने टाइम पास के लिए। अब कह रहे हैं कहाँ टाइम पास करूँ जाके, लेकिन अड्डा चेंज हो चुका है जैसा कि आपको मालूम होगा। लेकिन TikTok ने अब फैसला लिया है कि वो 200 मिलियन यूएस डॉलर आने वाले अगले साल तक अपने टॉप के क्रिएटर में बांट देगा। और TikTok इंडिया के अंदर बैन हो चुकी है और जो टॉप के क्रिएटर हैं वो अब मिस करेंगे ये 1500 करोड़ रुपए जो कि वो शेयर करने वाले थे अपने टॉप के क्रिएटर्स के साथ में। तो ये पता है आपको क्या हुआ है, ये दुख इंटू में 100 हुआ है। और यहीं पर दोस्तों गूगल काम कर रहा है अर्थक्वेक और सुनामी वार्निंग टेक्नोलॉजी के ऊपर, जहां पर गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने कहा है कि एक्सपेरिमेंट जो उनका चल रहा था वो शेयर किया गया है उनके साथ में, जहां पर पता ये चला है कि डिजास्टर वार्निंग सिस्टम गूगल का फास्टर है जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है उससे। दरअसल यहाँ पर ये कोई भी स्पेशल इक्विपमेंट का यूज़ कर नहीं रहे हैं। दरअसल जो समुद्र के अंदर पूरा का पूरा नेटवर्क बना हुआ है million kilometre fibre optical wires का, उसी का यूज़ किया गया है इसके अंदर, जहां पर जो भी समुद्र के फ्लोर पे, जिसको सी फ्लोर कहा जाता है, जो भी डिस्टर्बेंस होती है वहां पे, तो उसको ये रिकॉर्ड करते हैं और उसके बाद में पता लग जाता है कि आने वाली जो भी डिजास्टर हैं उनके बारे में थोड़ा सा आइडिया लग जाता है। तो ये अभी एग्जैक्टली कैसे करते हैं वो मालूम नहीं है, लेकिन इनका कहना है कि इनकी टेक्नोलॉजी काफ़ी हद तक फास्टर है और इसी के साथ साथ आने वाले वक्त में शायद पहले ही ये साइन दे दिए जाएं कि यहाँ पर दिक्कतें आने वाली हैं। अक्सर जब भी कोई अपने कंप्यूटर की बिल्ड बना रहा होता है उसका एक ही सवाल होता है, AMD लूँ या फिर इंटेल लूँ। कुछ सालों पहले तक तो AMD कहीं पर टिकता ही नहीं था। दरअसल AMD और इंटेल की राइवलरी कई सालों की है, जहां पर ज़्यादातर लोग इंटेल को ही प्रेफर किया करते थे, लेकिन आज वो टाइम आ चुका है कि इंटेल से AMD कई गुना आगे है। दरअसल इनका 7nm technology का फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर जो कि डेस्कटॉप के लिए है वो मार्केट में बहुत ही जल्द आने वाला है, जो कि 4000 सीरीज होगी इनकी। और जिस प्राइस पॉइंट पे ये बेचते हैं ना अपने प्रोसेसर, वो किलर होते हैं। और ये इंटेल किलर ही है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि इंटेल के पास में अभी भी 7nm technology का कोई तोड़ नहीं है। यहाँ पर 10nm technology भी इनकी 2021 में आएगी, जो कि शायद एलेंडर लेक कहलाएगी, और उसके बाद में भी शायद ये 10nm के ही प्रोसेसर निकालने वाले हैं। और 7nm का शायद 2022 या 23 में आपको इंटेल की तरफ से देखने को मिलेगा, जो कि कई सारे एक्सपर्ट्स का मानना है। तो यहाँ पर AMD शायद खा चुका है इंटेल को पूरी तरीके से। हालांकि सिंगल कोर की बात की जाए तो शायद अभी भी लोग इंटेल को ही प्रेफर करेंगे, लेकिन अगर मल्टी कोर की बात की जाएगी, यहाँ पर एडिटिंग की बात की जाएगी, तो यहाँ पर AMD से बढ़िया शायद कोई भी नहीं। और इसी के साथ साथ इनकी पावर कंजम्पशन काफ़ी ज़्यादा कम है, क्योंकि 7nm की टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं। 35 वॉट से लेकर 65 वॉट के ये प्रोसेसर होंगे, जो कि 8 कोर से लेकर 4 कोर तक के होने वाले हैं इनकी 4000 सीरीज़ के। सो फिलहाल के लिए दोस्तों इस अपडेट के अंदर इतना ही था। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, और इसी तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और सब्सक्राइब किया तो बेल का आइकॉन जरूर दबाना, वरना आपको मालूम भी नहीं चलेगा मैंने कोई वीडियो डाली भी है।